Hey everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे प्योर 100%  Atta bread. ये कम्प्लीटली हम आटे से ही बनाएंगे, कोई मैदा वैदा इसमें हम मिक्स नहीं करेंगे। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक पैन में पानी ले लिया है और इसको मैं हल्का सा गुनगुना कर लूँगी। और पानी को अगर हम इस तरह से फिंगर को डिप करके देखेंगे तो पानी गुनगुना ही होना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। तो मैंने अब यहाँ पर डेढ़ कप पानी एक बोल में ऐड कर लिया है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो चम्मच भर करके चीनी। तो चीनी यहाँ पे नॉर्मल ली है मैंने, जो कि सभी के घर में अवेलेबल होती है। आप चाहें तो चीनी का पाउडर भी ले सकते हैं। इतनी चीनी परफेक्ट रहेगी इस ब्रेड में। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ड्राई एक्टिव Yeast. ये मैंने ड्राई Yeast लिया है जो कि हर जगह अवेलेबल होता है, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। अगर आपके पास फ्रेश Yeast है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी ब्रेड बहुत ज़्यादा अच्छी बन के तैयार होती है। पर मेरे यहाँ पर मेरे को फ्रेश Yeast नहीं मिला था तो इसलिए मैं यही यूज़ कर रही हूँ। और, और बेकिंग की Recipes में भी मैं यूजुअली यही यूज़ करती हूँ। तो हमने अब ये सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है और ढक करके रख देना है दस मिनट के लिए। और दस मिनट बाद जो हमारा ये Yeast है वो बिल्कुल अच्छे से फर्मेंट हो जाएगा, यानी कि देखिए इस तरीके से झाग आने स्टार्ट हो जाएंगे। इसका मतलब हमारा Yeast जो है वो बिल्कुल अच्छे से राइज हो चुका है। देखने में ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अगर आपका Yeast अच्छे से राइज नहीं होता है तो उसकी आप ब्रेड बिल्कुल भी ना बनाइएगा, क्योंकि उससे क्या है कि ब्रेड राइज नहीं होती है और ब्रेड में फ्लफीनेस भी नहीं आती है। तो अब हम यहाँ पर कुछ ड्राई Ingredients ले लेते हैं ब्रेड बनाने के लिए। तो जैसे मैंने यहाँ पर ये 2 कप गेहूं का आटा लिया है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा नमक। तो ये मैंने एक tsp के करीब नमक ऐड किया है। और अब हम इसमें दो चम्मच Milk powder ऐड कर देंगे। Milk powder नहीं है तो आप नॉर्मल दूध भी ले सकते हैं और पानी की जगह आप दूध इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से आटे में हमें गड्ढा बना लेना है और उसमें सबसे पहले ऐड कर देना है ये Yeast वाला मिक्सचर। और हम आटा गूंदना स्टार्ट करेंगे। पानी अभी हम इसमें ऐड नहीं करेंगे, उससे पहले हम इसमें ऐड कर देंगे दो चम्मच तेल। इसकी जगह आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं, पर तेल से थोड़ा ज़्यादा अच्छा बनता है ब्रेड। तो अब हम इसको मिक्स करना स्टार्ट करेंगे और एक आटा सा बना लेंगे। आटा हमको ज़्यादा टाइट नहीं बनाना है, बल्कि थोड़ा सा लूज़ बनाना है, जिससे कि ब्रेड हमारी फ्लफ़ी बने। अगर हम डो को ज़्यादा टाइट बनाएंगे तो ब्रेड हमारा फ्लफ़ी नहीं बनेगा, बल्कि हार्ड बनेगा और उसके बीच में जो, अ, होल्स होते हैं वो भी नहीं आते हैं। तो यहाँ पर मैंने अभी वन फोर्थ कप पानी ऐड किया है और धीरे-धीरे करके हम इसमें पानी ऐड करेंगे। कुल मिला के हम इसमें आधा कप पानी और ऐड कर देते हैं डो बनाने के लिए। तो सबसे पहले हमने Yeast एक्टिवेट करने के लिए आधा कप पानी यूज़ किया था और आधा कप पानी ही अब हम इसमें डो बनाने के लिए यूज़ करते हैं। तो टोटल एक कप पानी का इस्तेमाल इसमें होता है।
तो अगर आपके पास Milk powder नहीं है तो आप इस आटे को दूध से भी बना सकते हैं, उससे भी आटा बहुत अच्छा बन के तैयार होता है। तो देखिए आटे को हम इस तरह से रोल करते करते गूंद लेंगे।
तो
अब हमें आटे पर थोड़ी सी मेहनत करनी है और इस तरह से हमें काउंटर टॉप बिल्कुल साफ़ कर लेना है और साफ़ करने के बाद हमें आटा इस पर ही गूंदना है। इससे क्या होता है कि आटे के ना बिल्कुल एक एक पार्टिकल्स में Yeast चला जाता है और ये जो आटा है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनता है, लचीला बनता है। और पहले तो ये स्टार्टिंग में चिपकना स्टार्ट होगा आपके हाथों पर और काउंटर टॉप पर भी, पर जब आप इसको धीरे-धीरे से गूंदना स्टार्ट करेंगे ना 10 से 15 मिनट के लिए, तो आटा बिल्कुल सेपरेट होने लगेगा, आपके हाथों से भी हटने लगेगा। तो अब हमारा आटा बनके तैयार है। एक बोल में थोड़ा-सा हम Oil डाल देंगे और उसे थोड़ा-सा फैला देंगे और उसमें ये आटा रख देंगे और इसके ऊपर भी थोड़ा-सा Oil डाल देंगे और ऊपर से कवर कर देंगे। तो अब मैंने यहाँ पर क्लिंग रैप लिया है, तो उससे हम क्या करेंगे ना, इस बोल को इस तरह से कवर कर देंगे। आप चाहें तो इसको प्लेट से भी ढक सकते हैं या गीले कपड़े से भी ढक सकते हैं अगर आपके पास क्लिंग रैप नहीं है। तो देखिए अब हमारा ये बिल्कुल रेडी है आटा। अब हम इसको राइज होने के लिए रख देंगे डेढ़ घंटे के लिए कोई ना कोई गर्म जगह पर। अगर गर्म जगह नहीं है तो आप इसको माइक्रोवेव ओवन में भी रख सकते हैं, पर माइक्रोवेव आपको ऑन नहीं करना है, सिर्फ ऐसे ही रख देना है और उसका डोर बंद कर देना है। पूरे डेढ़ घंटे बाद जब मैंने आटा चेक किया तो ये बिल्कुल अच्छे से राइज हो चुका था और देखिए कितना हल्का और फ्लफी हो गया था। तो इस तरह से हम आटा बाहर निकाल लेंगे अपने काउंटर टॉप पे और इसको फ्लैट करना स्टार्ट करेंगे। हल्का सा और इसको गूंद लेंगे, पर अब ज़्यादा नहीं गूंदना है और बेलन की हेल्प से इस तरह से हमें फ्लैट कर लेना है। फ्लैट करने के बाद हमें इसको रोल कर लेना है और रोल हमें इसे टाइटली करना है कि इसके बीच में बिल्कुल भी हवा ना भरें, वरना ब्रेड के अंदर होल्स रह जाते हैं और इससे हमारी ब्रेड खोखली बनती है। तो बहुत अच्छे से दबाते हुए हमें आटे को रोल करना है। तो अब हम क्या करेंगे ना, आटे को इस तरह से थोड़ा सा छोटा कर लेंगे और जहाँ से हमने आटे को बंद किया था उसको इस तरह से पिंच करते हुए बंद कर लेंगे कि यहाँ से भी बेक होते टाइम ये आटा ना खुले। तो अब मैंने यहाँ पर ये ब्रेड वाला टिन लिया है और इसको मैं Oil से ग्रीस कर रही हूँ कि ब्रेड आपस में ना चिपके इधर उधर इसके वॉल्स पर। मेनली अगर ब्रेड चिपकती है तो बेस से ज़्यादा चिपकती है, जिसको निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, इसलिए मैंने नीचे इसके बेकिंग पेपर भी लगा लिया है। तो अब मैंने यहाँ पर ये सफ़ेद तिल लिए हैं, तो सफ़ेद तिल मैं ब्रेड के ऊपर इस तरह से फैला दूँगी। आप चाहें तो अपने पसंद के कोई भी नट्स या सीड्स ले सकते हैं। तो मैंने तो यहाँ पर ये सफ़ेद तिल लिए हैं और ये बिल्कुल अच्छे से मैंने इस पे चिपका दिए हैं, मतलब सिर्फ स्प्रिंकल कर देने हैं और अब इस ब्रेड को हम रख देंगे इस टिन पर और ऊपर की तरफ भी मैं ये सफ़ेद तिल स्प्रिंकल कर दूंगी। तो अब दोबारा से हमें ब्रेड आधे घंटे के लिए रखनी है कि ये ब्रेड बिल्कुल अच्छे से राइज हो जाए जैसे पहले राइज हुई थी। इस टिन के साथ इस तरीके का ढक्कन भी आता है, अगर आप चाहें तो ये वाला ढक्कन लगा के भी इसको राइज होने के लिए रख सकते हैं, पर मैं ये ढक्कन नहीं लगाना चाहूँगी क्योंकि अगर ब्रेड ज़्यादा फूलना चाहती है तो वो ज़्यादा फूल सकती है। मैं नहीं चाहती कि ब्रेड ज़्यादा फूलने से मैं उसको रोकूं। तो मैंने क्या किया कि वही वाला क्लिंग रैप इस तरह से ऊपर कवर कर दिया था और अब हम ब्रेड को राइज होने के लिए रख देंगे आधे घंटे के लिए और किसी गर्म प्लेस पे रखना है या इसको भी आप डायरेक्ट माइक्रोवेव में रख सकते हैं, पर माइक्रोवेव आपको इसको नहीं करना है। तो इस दौरान मैंने अपना ओवन प्री हीट कर लिया है 200 डिग्री पे 10 मिनट के लिए दोनों रॉड ऑन करके। तो देखिए हमारी ब्रेड कितनी अच्छे से फूल चुकी है। अब इस पे हम ब्रशिंग कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर ये दूध लिया है और दूध से मैं इस तरह से इसको ब्रशिंग कर रही हूँ। इससे ब्रेड पे बहुत अच्छा कलर आ जाता है ऊपर की तरफ। तो हमारी ब्रेड बिल्कुल अच्छे से रेडी है बेक होने के लिए। तो आइए अब हम इसको ओटीजी में रख देते हैं। तो मैंने ब्रेड को रख दिया है और मैं इसका टेम्परेचर सेट कर रही हूँ 40 मिनट्स के लिए 200 डिग्री सेल्सियस पर, और मैंने दोनों ही रॉड्स को ऑन रखा था। तो 40 मिनट्स बाद हमारी ब्रेड बनके तैयार हो गई है और मैं इसका कलर दिखाती हूँ। वाओ, कितना अच्छा इस पे कलर आया है ना। तो हमारी ब्रेड बिल्कुल अच्छे से फूली हुई भी है। अब मैं इस पर क्या लगा दूंगी, बटर। आप चाहे तो इसकी जगह Oil भी लगा सकते हैं, पर बटर लगाएंगे तो थोड़ा टेस्ट अच्छा लगता है। और इसको बिल्कुल अच्छे से इस पे फैला देंगे कि ये ऊपर से थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। और सॉफ्टनेस इसकी बरकरार रखने के लिए मैंने यहाँ पर ये गीला कपड़ा लिया है और इस गीले कपड़े को हम ढक देंगे इस ब्रेड के ऊपर कि इसमें सॉफ्टनेस बनी रहे। तो अब 10 मिनट हो चुके हैं, अब हम ये कपड़ा हटा देंगे और ब्रेड भी देखिए कितनी आसानी से बाहर आके निकल गई है इसमें से। तो बेकिंग पेपर आप इसके बेस में ज़रूर लगाएं और साइड्स में Oil भी ज़रूर लगाएं, तो आपकी ब्रेड बिल्कुल आसानी से बाहर निकल जाएगी। और अब हम इसको थिन स्लाइसेस में कट कर लेंगे। बहुत आसानी से ये कट्स हो रहे थे और देखिए कितनी अच्छी ये ब्रेड बनके तैयार हुई है। इसमें होल्स भी कितने अच्छे आए हैं, बहुत फ्लफी, स्पंजी और Tasty बनी है। recipe पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें।